शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें और लोगनी ख met जए बर उड हो ची में पिरोगी एंच्राईब के रिए येफ भीके लगक्तितेु है aby बगाने कोओनीं बाप भी? हर्षिद? तुम यह क्या कर रहे हो? आप बहुत खुबसूरत हैं भापी क्या बत्तमीजी जाओ यहांसे? हर्षिद छोड़ो मुझे भापी आप चिला क्यों रहे हो? कोई गलत समझ बैटेगा भापी जी आप मैं राज हो ने क्या? हर्षिद? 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 तेरी इतनी हिम्मत हाथ छोड़ क्या कर रहा है यहांपे? भाभी मैं गलती से कमरे में आ गया तो गलती से तो तु इस घर में भी आया है ओचे तेरा इस घर में दाना पानी बल निकल इहांजे भाइया भाइया छोड़ो भाइया छोड़ो मुझे छोड़ो मामा ममी यह आनन भी अपगला गया है यह आपने बाप के घर जा आनन मामा बचाओ इस पागल भाई से, यह माँ डालेगा मुझे किसी दिन. अगर तू इस घर में रहा, तो सच में माँ डालूगो तुझे. शुप करो, आनन. ऐसा क्या कर दिया इसने, जो इतना फफल रहे हो? पूशी से, इजी से पूछे ने, बाउजी. मैं बताता हूं, मामा, मैं भाभी जी के कमरे में चाय पूछने के लिए गया था. वहां भाभी जी, कपड़े बदल रही थी. उसे वक भाई आ गया और मुझे बढ़कने लगे, और घजीट के बाहर निकालने लगे. आधी बात मत बोलो, हरशित. तुमने में साथ बतामीजी करने की कोशिश की थी. अभी ये क्या भूल रहे हैं? मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया था. मैं कासम खा के बोलता. अच्छा, तू सुशमिता के कमरे में गया था की नहीं? समझ गई मैं. अब तुम दोनों अपना मूँ बंद रखो. लेकिन कब तक माजी इसकी हरकादे ठीक नहीं है? अरे देवर है तुमारा. अगर मजाक में हाथ पकड़ भी लिया ना, तो फूल नहीं जड़ गई तुमारे हाथ के. बाजी मजाक उसका अच्छा लगता है जिसकी नहीत अच्छी हो. इतना ही सब की नियत पे शक है अगर तो दर्वाजा बंद करके नहाना धोना चाहिए था. ये मद भूलो के तुम दोनों के अलावा भी और लोग है इस घर में. सावधानी बरतनी चाहिए थी के नहीं? बाजी, बहर के चोरों और लफंगों से तो हम साधन रह सकते हैं. लेकिन जब इस तरह का लुच्चा लफंगा इस घर में रह रहा हो तो कब तक? बाजी, अगर मुझे लुच्चा लफंगा बोला तो अच्छा नहीं होगा. कोई कमी नहीं है मेरे पापा के पास. जब चाहूं इस घर को छोड़के जा सकता हूं. तो जाना हूँ. आनन्द! नहीं, अर्शिद बेटा, तुमें कहीं जाने की जुरूत नहीं है. जाएंगे तो ये दोनों जाएंगे. और वैसे भी निकम्मे और निठलों के लिए इस घर में कोई जगा नहीं है. दो साल हो चुके हैं तुम दोनों की शादी को. हरे तरस गई हूँ मैं पोते का मूद एकने के लिए. हर्शित की हजे से मेरा मन भैला रहता है. और वो ही तुम दोनों की आउंकों में खटकता है. सब समझती हूँ. मृदिला, मामे, तुम ठीक तो हो तुम ठीक तो मृदिला, थोड़ा जखकर आ गया था जी. मामे, पानी में, नहीं चाहिए मुझे पानी मानी. दे सकती हो तुम मुझे बसी पोता दे तुम. कर दो मुझे पाले पाले हूँ. यहाँ होुआ तुम. सोज़ो सुष्मिता पत्नी प्रॉब्लम है तो पत्नी को कैसे नहीं दा सकती आनन तुम मेरी प्रॉब्लम दूर नहीं कर सकते सुष्मिता क्योंकि मेरी प्रॉब्लम की वज़ा मैं खुद हूँ तुम देखते जाओ बस मोट चेंज होगा तो प्रॉब्लम भी दूर हो चाहिए कहां दूर प्रॉब्लम हुई सुष्मिता पूरा एक साल हो गया इलाज चलते हुए लेकिन इस घर को एक बच्चा तक ने दे पाए है पती-पत्ने के प्यार के निशानी होते हैं बच्चे घर की खुशाली होते हैं बच्चे लेकिन शायद हमारे भागया में संतान सुख लिखा ही नहीं है मेरा दिल कहता है में मा जरूर बनो नहीं कब सुश्मिता कब देखना तुमने रोज रोज कैसी जलालत की जिन्दगी जीनी पड़ती है हमें भी और हमारी बज़ा से तुमको भी उपर से एक धंकी नौकरी तक नहीं मिल पाई नहीं तो कब का छोड़के चले जाते हैं यह गार और जरह सोचो जब मा बाव जी को इस बात का पता चलेगा की उनका इक लौता बेटा बाप बनने लाइक नहीं है तो पता नहीं क्या-क्या सहना और सुनना पड़ेगा हमें अनल ऐसा क्यों सोच रहे हो हमें बच्चा भी होगा और जल से जल तुम्हें एक अच्छी नौकरी भी मिलेगी नहीं सुश्मिता लेकिन हम ऐसा कुछ भी नहीं लगता शायद हमारे नसीब से लक्ष्मी और खुशी दोनों रूट गई है तुम्हें इस लक्ष्मी को कुछ रखो इस घर की लक्ष्मी फिर देखना हमाय पास कैसे खुशी आएंगी और बाहर से झाल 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 आप सब खेरियत तो है ये बताईए साले जहाब ऐसे ही रिष्टेदारी नभाई जाती है अरे भाई क्या हो गया कुछ हमसे गलती हो गया कल फिर आपके बेटे ने बत्तमीजी की मेरे हर्शित के साथ अगर आप लोग नहीं चाहते कि हर्शित वहाँ आप लोगों के साथ रहे तो मैं उसकी कहीं और विवस्ता कर देता हूँ इलाबा शेहर में घर की कमी नहीं है पैसा प्हेंकूंगा तो कहीं गर में जाएंगे हर्शित के रहने के लिए आप तोनन्त मेरा पांसलाग रुपे मेरा एकाउंट पर ट्रांसवर की कि मैं हर्शित को कहीं और शेफ्ट कर देता हूँ ठीक है ना? नहीं, नहीं, विजेबाबू हर्शित भांजा है मेरा वो इलाबाज शेहर में रहे और कहीं और रहे ऐसा अभी हो सकता है मैं आनंद को समझा चुका हूँ और वो आगे से ऐसा कुछ नहीं करेगा मैंने कह दिया है उससे कि जब तक हर्शित इस घर में है उसे कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए मैं आपको वचन देता हूँ कि आनंद आगे से ऐसी कोई हरकत नहीं करेगा बाओ जी वो नौकरी के इंटर्व्यू के लिए बाहर जा रहे हैं अगर दो सो तीन सुरुपे मिल जाते तो काम हो जाता हमारा पैसे बापने पेड़ पर लगा रखे हैं क्या जब चाहा मूठा के चले आए पैसे मांगने तुम्हारी उमर में कमाने भी लगा था और तुम्हारा बाप भी बन गया था शरम नहीं आती है ना आज तक एक रुपिया कमा के दिया है और ना पोटा पैदा करके दिखाया है बाओ जी नौकरी के लिए कोसिस कर रहे हैं न हम घर पे खाली नहीं न बैठे और पोता सिर्फ हमारे हाथ में नहीं है, भगवान की भी मरजी होनी चाहिए पहस मत करो, विजे जी न आज तुम्हारी वज़े से मुझे क्या-क्या नहीं सुनाया है घर लेती है वक्त जो उन्होंने करजा दिया था हमें, पांच लाक रुपए, आज वो मांग रहे थे एक तरीगे से धंकाया है आज उन्होंने मुझे, कि हरशीत को कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए च्छो, तो इसने फिर से अपने बाप से शिकाइट कर दी हां तो, बताना तो पड़ेगा ना, इस घर में मेरे साथ क्या क्या हो रहा है क्या बोला? तु देख मामी दखके मार के तुझे घर से निका लूँगा शूर शूर निकल जा इस घर से, निकल जा और अपनी बीवी को भी साथ ले जा बाव जी, यह सही नहीं कर रहें आप मालिक उमें इस घर का, जो चाहूँ ओ कर सकता हूँ अरे मेरे टुकडों पे पलते हो तुम दोनों बस, अब और नहीं पलने दूँगा कमाई धमाई एक पैसा नहीं और गर्मी तेर्ट सो डिगरी भाव जी, माफ कर दीजे इने नौकरी का इंटर्व्यू देने जा रहे असे लडाई चगडा करके जाना अच्छी बात नहीं है आनत, तुम जाओ अभी आसे प्लीज जाओ आनत, मैंने कहा था ना हमाई लाइफ में खुशिया जरूर वापस आएंगी और देखो तुम्हें जॉब भी मिल गई अब दीरे दीरे सब कुछ ठीक हो जाए देखते हैं, कब सब कुछ ठीक होता है आनत, ऐसे मायूसी वाली बाते क्यों कर रहे हो तुम सुश्मिटा तुमने देखा नहीं सुबह कैसे बाउजी ने हमें घर से धक्के मारके सब के सामने निकाला अब नहीं करेंगे तुम खमाने वाले हो गयो और पैसा देखे तो हर किसी का नजरिया बदल जाता है हाँ, शाय तुम ठीक कह रही हो मजबूर को सबसे पहले दबाते हैं घर वाले और हरिष्टे नातों से ज़्यादा पैसा ही हो गया है तभी तो माँ बाउजी अपने घर के के लौते बेटे से ज़्यादा पैसे को मैं तो देते हैं वो तो है वैसे भी गरीब के जीते जी उसको कहा इज़्द मिलती आनन खेर वो सब छोड़ो पैमिंट की कुछ बात हुई मेरा मतलब कितना दे रहे हैं बीस हजार पे बात हुई है चलो ठीक है जहां कुछ नहीं मिल रहे थे वहां बीस हजार भी बहुत है लेकिन आनन एक प्रॉब्लम है पैमिंट तो तुम्हें एक मेने के बाद मिलेगी और परसो डॉक्टर का अपॉइमेंट है डॉक्टर की फीस अब मोची थेंगे क्या सुश्मिता अभी ये सब बाते मत करो ना मैं अभी ओटेंशन नहीं लेना चाहता रही बात पैसों की तो कल करूँगा कुछ इंतजाम ठीक है पती देव सो जाते हैं सो जाते हैं हाँ बाव जी यह सामान यह लीजिए साड़े साथ सो रुपए बचे होंगे पैसे दो क्या हो आनल यह पैसे कहां चले गए दो हजार रुपए दिये थे साड़े बारो सो का समाना गया बागी के पैसे निकालो बगुए लगता है पैसे कही गिर गए क्या तुम होश में तो हो कमाना धमाना एक रुपया नहीं ओपर से साड़े साथ सारुपाय और गिरा दिये तो बाओ जी, इसमें में क्या करूँ? जाओ जाके पैसे ढूंड कर लाओ और तब तक अपनी शकल मत दिखाना जब तक तक तुम पैसे लेना हो बाओ जी, आप ये कैसी बातें कर रहे हैं? अभी कहां ढूंडूगो मैं पैसे? वो भी इतने रात के टाइम में हैं जानते हो आनंड, जिन्दगी में मुझसे सिर्फ एक गलती हुई है, एक तुम जैसा नालाइक बेटा पैदा करके और वही गलती आप मुझसे भी करवाना चाहते हैं पोता चीए ना आपको, क्यों चीए पोता? अगर कहीं वो इस नालाइक बाप की तरह नालाइक निकला तो फिलहाल आप इसी नालाइक को जहल लीजिए और शाहिद आपकी इसी जबान की पैज़ा से आपको पोता बोता होता नहीं है, आनंड! जब मामा इसको सुनाते हैं, तो मुझे बड़ा मज़ा आता है, सच में! मेरी मचपूरी ने मुझे चोर भी बना दी है, सुश में था! डॉक्र किफीज देने के लिए बाउजी से जूट बोलना पड़ा! चिंता मत करो, पैसे भी दो दिन बाद तुम्हाई जॉब लगने वाली, हम किसी भी पाने सो नहीं है, पैसे लॉटा देंगे ना, अनंड! बाब जी, अब सब ठीक हो जाएगा, अस, कृपा है मालिक की, तुझे नौकरी मही दई है, खोब कमाना मिटा! यह ले बड़े, दाईशे, बगवान करे तुझे अपनी नई नौकरी में खूब तरक्की करें, और जल्डी से हमें पोता दे दे! अरे मामी, नौकरी में पोता नहीं मिलता, तंखवा मिलती है! और हां, पूरी की पूरी तंखवा लाकर मेरे हाथ पर रखना, यह ना गया ना कि बबबुजी रास्ते में मेरे से पैसे गुम गए! अरे मामा, आप तंखवा हाथ में नहीं मिलती, सिधा अकाउंट में आती है! तो अकाउंट से सिधा मेरे अकाउंट में ट्रांसर कर देना! बाउजी, सेलरी एक महीने के बाद मिलेगी, और आप अभी से पीछे पड़ गए! अनन, तुम बाउजी को भचन दे दो ना, जब तुमाई पेमेंट आए तो भचन पुरा कर दे ना! ठीक है बाउजी, अच्छे माँ, अब मैं चलता हूं! अच्छे सुनो, जो आपका पहला देन है, कम से कम अमा बाउजी का चलंश परश्तो कर लो! जूजुक जीओ, जूग जूग, जोग जूग.. विश्टा! जीडो अब तो इसके पती को जॉब भी मनगी। अब इसका भाव और बर जाएगा! हृलो जी वीजे जी सब कुशल इतनी जल्दी कैसे हो पाएगा वीजे जी और हर्षित की दरफ से आप बेफिकर रही है हम उसका पूरा ख्याल रख रहे हैं अरे हर्शेद का पूरा ख्याल रख रहे हैं इसका क्या मतलब हुगा मेरी में रख रहे हैं पच्छे साजार रुपा महीना दे रहा हूँ आपको मैं मेरा पैसा के हड़ जाएंगे आप नहीं, नहीं, विजेजी, मेरा वो मतलब नहीं था. मैं अगले मैने इसी तारिक को आप से फोन करूँगा, पैसे गंदिजाम रखिएगा. कहां से लाओंगा एक महीने में पांच लाक रुपए? अरे, आप आगए? कैसा रहा ओफिस का पहला दिन? आओफिस का दिन तो, सुश्मीता, यह तो मेरी दवाई है. हाँ, वो मैं ही लेके आई. रुकियों में पाइन दाती हूँ आपके लिए. सुश्मीता, एक मिनुट, तुम्हारे पास पैसे कहां से आये? क्योंकि दवाईयां तो 16-1700 रुपे के थी. मेरे पास थे पैसे. थोड़ा-थोड़ा करके मैंने बचा के रखे थे. तो पागल पैसे? बहु, मेरे ना 17-1700 रुपे नहीं मिल रहे हैं. तुम्हे कुछ पता है क्या? नहीं तो माजी, कहां रखे थे आपने? ने कबट में ही रखे थे. पागी सब पैसे हैं, बस 17-1700 रुपे ही नहीं मिल रहे हैं. मा, शायद आपने खर्च कर दिये होंगे और भूल गए होंगे. अरे, नहीं, नहीं, ऐसे कोई बूलता है क्या? अरे, ये इतनी ज़्यादा दवाईया किस बात की है? क्या हुआ है किसको? मा, वो मेरी दवाईया है, बॉड़ी में थोड़ी बीकनेस लग रही थी, तो ओफिसे आते हुए डॉक्टर को दिखा दिया. ऐसे, डॉक्टर को देने के लिए पैसे कहा से आए तुमारे पास? मेरी ओफिस में एक आदमी है, बहुत अच्छे है बेचारा, उसने उधारे दे दिये. सुश्मिता, मा के पैसे तुमने है. आनंद, विजय जी ने एक महिने की अंदर-अंदर अपने सारे पैसे मांग गया ही. दो लाग रुपए का इंतजा मैं किये देता हूँ, बाकी तीन तुम देना. पर बाउजी, हम तो अभी-अभी जॉब शुरू किया हैं, और सारी सेलरी भी आपके पास ही देने बाले हैं. फिर एक महिने में तीन लाख रुपए हैं, हम कहां से लेकर आएंगे? मैं कुछ नहीं जानता, भीक मांगो, डाका डालो, अपने ओफिस से करजा ले लो, और अगर उससे भी बात ना बने तो अपने आपको बेज दो, लेकिन मुझे पैसा चाहिए. मां, आप ही समझाये न, बाओ जी का. क्या समझाये हम? अरे वा, खाना चालू भी हो गया. अरे हर्शित बेटा, कहां थे तुम? तुम्हें फोन भी लगाया, फोन नहीं लग रहा था. आओ बेठो, खाना खाओ. बस अपने प्यारे अनंद भाईया, और उनकी धार्म-पत्नी, सुष्मीता जी के जूट के बारे में पता करने. और क्या पता किया तुमने? यही? कि आप बाप नहीं बन सकते हैं. हर्शित! यह क्या बख्वास है? अरे, मज़ाब की भी एक हाद होती है. हमारे प्यार दुलार का मतलब यह नहीं है, कि तुम कुछ भी बोल दोगे. मामी, मैं कुछ भी नहीं बोल रहा हूं. मैं तो बस आपके और मामा की आखे खोलना चाह रहा हूं, जिसमें आपके बेटे और बहु धूल जोग रहे हैं. भावी आपसे ऐसी उमीद नहीं थी. कम से कम आप तो मामी को बता सकती थी ना, कि भावी नाम मर्दानगी की दवा खाते हैं. यह यह क्या बोल रहा है? क्या बोल रहा है? मुझे तो उसी दिन शक हो गया था. वह बहुत सारे पैसे थे, लेकिन मैंने सिल सत्रा सो ही उठाए. कुछ तो राज है, पता करना पड़ेगा. सुष मिता, मैं तो चोर था ही. लेकिन मेरी मजबूरियों ने तुम्हें भी चोर बना दी. सुरे. लगते है कुई है. कुई भी नहीं है. बहा है मुंपोच है. और आज मैंने भावी के कबड में यह डॉक्टर की परची देख. अभी अभी मेडिकल शॉप से पूछ के आ रहा हूँ कि यह किस चीज की दवाई है. देखिए मामा. तो रिष्टेदार नहीं है इस घर का. बेदी है. आस्तिन के साब? अब मैं तुझे और बर्दास नहीं कर सकता. चल निकल. निकल इस घर के. आनन, चोड़ इस. चोड़. अर्ण का बेदी अर्शित नहीं है. बलकि तुम दोनों पति-पत्नी इस करके दुश्मनों. इतना बड़ा जूट. और वो भी अपने इमाबाब से. तो क्या कहता हूँ मैं आपसे? कि आपका बेटा ना मर्द है. नपुर्स है के आपका बेटा? एभगवान. अब मैं समाज में क्याम हो निकल की. इतना बड़ा कलंग लंग क्या परिया है. ऐसा नहीं है माजी. इलाज चल रहा है आनन का. सब ठीक हो जाएगा. बच्चा ना होना कोई गुनाह नहीं होता. पैसे भी अभी बहुत वक्त नहीं निकला है. एक महिना. सिर्फ एक महिने का वक्त है तुम दोनों पती-पत्नी के पास. मुझे तीन लाक रुपए लाके दो. और पोता होने की खुशखबरी भी. वरना 31 दिन खामोशी के साथ इस घर को छोड़ देना. किस काम का वो वरिक्ष जो ना फल दे सके ना साया. खा लिया खाना. आज एक महिना भी पूरा हो गया. समझ में नहीं आता है कि खरजा के बाउजी को क्या जबाब देगे? आनन्द भीया? यह यहां क्या कर रहा है? इसको तो अपनी जॉब प्योना चाहिए था. किदर कायब हो गया ही? कोई तो यह नया चक्कर है. अब ही अब ही यहां पर आदमी बैठा हुआ था. उसने चाय के पैसे दिया आपके? अच्छा हो जिसके बिछे आप भाग रहे थे? अजी अजी वही वह चाय पीता का है? इछले एक मेने से देख रहा हूँ, ग्यारा बजे के आसपास अपना बेग लेता है और आके इधर बेड़ जाता है चिपचप और पाच बजे के आसपास शाम को वापस चला जाता है. ना कभी किसी से कुछ बोलता है, लेकिन हाँ, एक दो बार पानी पीने आता है आपर. अच्छा, भीया, धन्यवाद. अच्छा, तो ये खेला खेला जा रहा है. अब निकालता हूँ मैं दोनों मिया भीपी की हेकड़ी. हर्षित, क्या कर रही है? प्यार, जिसे तुम गुना समझती हूँ. निकल यहां से, वरना मैं खीच के तुझे अमाबाउजी की पास लेके जाओंगी. वो तुमारी सुनते का है भाभी? मैं तो बस तुम्हे एक राज की बात बताने आया है. अनन्द भाईया का राज. सुनके न, तुम्हारा माथा ठनक जाएगा. तुझे और कुछ काम नहीं है क्या? यह राज की बाते पता करते फिटता है बस. इस साम में भी ना राज की बाते ही लिख किया ना. निकल जाब यहां से तु. तुम्हें पता है भावी, आनन्द भाईया कोई जूब नहीं करते है. क्या? सोचो वो तुमसे भी जूट बोलते हैं. दिन भर एक चाय की टपरी पे बैठे रहते हैं और शाम को घर पे वापस आ जाते हैं. जॉब कम्प्लीट और पेमेंट निल. जूट बोल रहा है थी. मैं अपनी आखों से देख के आ रहूं भावी. मुझे देखते हैं एकदम भागने लगे. परशित, तुम अम्मा वाउजी से भी बोल देगा क्या यह बात? नहीं भी बता सकता हूं. अगर तुम मेरी बात मान लो तो. क्या? देखो भावी, अनन्द भाईया की बीमारी के बारे में तो तुम भी जानती हूं. और वेचारे कुछ कर भी नहीं पाते हैं वो. बस भावी, तुम मुझे भी खुश करती रहो. मैं चुप रहूँ भागने. मैं पापा से बोलकर एक दो महने के लिए उनसे पैसे मागने के लिए भी मना कर दूँगा. फिर घर में भी शांती रहेगी भावी. और भावी, देखना मैं तुम्हे वो आनन्द दूँगा, जो आनन्द भाईया कभी नहीं दे पाएं. चुप कर बत्तमीज! परना मैं तेरा कून कर दूँगी! निकल या से! जा! मेरे प्यार को ठुक रहा है ना तुन्हे! अब देख तूं, तुम दोनों को इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी! अनन्द अगर ये बात सचुईना, तुम्हें अच्छा नहीं किया! नमस्था जूट नहीं बोलना था! लोग आ गई हम! सुश्मिता! अब आप सब लोग हमें ऐसे घूर क्यों रहे हैं, आनन्द? अब और कितना जूट बोलोगी हमसे? कब तक हमें धोके में रखोगे? तुमने अपनी बीमारी के बार में हमसे बात नहीं की? अब और क्या? कब तक सहे हम? बाओ जी, आप ये सब क्या कह रहे हैं? बात क्या है? नौकरी तो मिली नहीं एक महिने से जूट पे जूट बोलते चले जा रहे हो और हमसे भी आगे जूट बुलवा रहे हो मैंने खुशी में आके पता नहीं किस-किस से कह दिया कि हमारे आनंद को नौकरी मिल गई है क्यू बोलते हो तुम जूटे? बाओ जी, हमने इसलिए जूट बोला था कि इस परिबार में सांती बनी रहे आनंद तुम मुझे तो बता सकते थे ना मैंने तो हमेशा तुम्हारा साथ दिया है तुम्हारे जूट में, तुम्हारे सच में तुम्हारी हर एक तकलीफ, हर एक दुख मैंने तो तुम्हें कभी ताना नहीं मारा फिर क्यों जूट बोला मुझसे मैं तो खुश हो गई थी मेरा पती अब नौकरी करने लगा कम से कम मुझे एक निठल्ले और निकम्मे की बीवी होने का ताना तो नहीं सुनना पड़ेगा पर अब तो तुमने मुझे और शर्मिंदा कर दिया सुशमिता देखो तुम मेरे नौकरी लगने की ख़़र से बहुत खुश थी मैं तुम्हें दुखी नहीं करना चाहता था पर माई बाउजी हम फोन पर हर दिन नौकरी के लिए कछिप पती जूटे हो तुम जूटे है माँ कम से कम आप तो ऐसा मत बोलिये तो क्या बोलू मैं? ना तुमारे पास पैसा है ना तुम दोनों मिया बीवी आमे पोता दे सकते हो अब तो हम भी यही कह रहे हैं तुम किसी काबिल हो ही नहीं इसलिए अपने बीवी को लेकर निकल जाओ यहां से हमेशा के लिए रिदूर हो जाओ हमारी नजरों से पीछा छोड़ो हमारा नाईम रिदिला, शान्त हो जाओ मरेवे को और क्या मारना निक्रिष्थ हो चुके हैं यह समाप्त मामा इतने शान्त क्यों रह गया बिलकुल भड़के ही नहीं इस पर हैकाउंट में सिर्फ दो लाग पांच हजारी है समझ में नहीं आता विजय जी को पांच लाग रुपाए कहां से लाके दूगा उनका फोन किसी भी वक्त आ सकता है जी मामा मैंने सब को बता दिया कि मैं और आप बाद में खाना काएंगे बागी सब खाना खा रहे हैं ना आम बस खाने ही वाले आओ बैट जो मेरे पांस अरशित मैंने खाने में नशे की गोलियां मिला दी है बस कुछी देर में सब बेहोशी के आलम में बहुच जाएंगे मामा ये क्या बोल रहो आप? आपने ऐसा क्यों किया? देखो अरशित मेरा बेटा आनंद ना मुझे पैसे दे सकता है और ना पोता एक बात बताओ तुम्हें शुश्मीता अच्छी लगती है ना? मामा ये क्या बोल रहो आप? लगता है आपको बहुत चाड़ गई है आप आराम कीजे नहीं मैं बिलकुल होश आवाज में हूँ पताओ हरशित तुम्हें शुश्मीता अच्छी लगती है या नहीं? हाँ मामा वैसे मुझे भावी अच्छी तो लगती है बहुत अच्छी बात है हरशित अब थोड़ी दिर में शुश्मीता के कमरे में चले जाना बाकी सब बेहोश पड़े सो रहे होगे और तुम मुझे वोता देने के इंतजान में लग जोगे क्या मतलब है आपका मामा? घबराओ नहीं हरशित इस घर को वारिस चाहिए जो तुम मुझे दोगे शुश्मीता के द्वारा आपका मतलब क्या है मामा? ये सब ठीक नहीं लग रहा मुझे समय की यही मांग है बिटा, समय की कहो तुम वही करोगे जो मैं तुम से कह रहा हूँ लेकिन मामा भाईया भी तो कमरे में होंगे मुझे तो सोच के ही डर लग रहा है मैं तुमारा डर अभी दूर कर देता हूँ ऐसे दो पैग लगा लो सारा डर खतम हो जाएगा लो लो मामा की बात मत्ता लो शाबाश अरे अरे यह आनन के बाबुजी कहा गए आनन के बाबुजी अरे अर्षित की कम्रे में ही सोगए जाकर देखते हूँ आंन के बाबुी वाट यह वावजी यह आपेने यह यह तु आने, क्या हो गया अपको? आने, हर्षेद, क्या हो गया अपको? आने! पत्ता नहीं माजी इतना क्यों चिल्ला रही हैं? चलो, देखते हैं. आने, हर्षेद, यह यहां क्या कर रहे हैं? हर्षेद, हर्षेद, अरे, यह तो मरे चुक हैं. हर्षेद, मा. हर्षेद, ना। आने, एक शुच्वेदा देक्ख... बहुचे! बहुचे! अदेगो तुमारी बाप्वजी अवह छोड़के चले कें. क्या? किसी नह मार ठीकी अने? बहुचे, मा, उपर हर्षित भी मरा ठड़ा है, हमारे रूम में. क्या? नहीं! अचे, इब बावारी... मा, बाशंपने है साधना यह सारी चीज़े एविडेंज बैग में डालो दूसरी बॉड़ी का है सर्व वो उपर बेड्रूम में है चलो दिखाओ हाखाखाखाखाब लुड़ी हाखाखाखाटाखाइस किलाब क्या हो गए? आनन तेरे बाब मुझी जड़के चले है मुझी अखेला चुड़के चले है अधि अर्शित भी चुड़की चले है क्या हो गए? सर शाहिद यह शाहिद चोर आय थे सर जो बावजी और हर्शित ने उन्हें रोकने की कोशिश की होगी तो सर शाहिद यह हाथसा हो गया बार डाला चोरों ने हर्शित और मेरे बावजी को मगर लूट का तो कोई निशान नहीं मिला मैं आपके परिवार की किसी से कोई ज्यात्ती दुश्मन नहीं? नहीं सर हमारा ना कोई दुश्मन था ना है मसला यह है कि दो डाट बॉडिस पाई गई है दो अलग-अलग जगाओं से पर कैसे? हर्शित की बॉड़ी तो आपके रूम से ही मिली है इतना सब कुछ हो रहा था अगर में आप मैंसे किसी को कुछ पता ही नहीं चला सर उस दिन पता नहीं क्या हो गया था कैसा मन्हूज दिन था कि हमारी नीदी नहीं खुली और आप दोनों की? आप दोनों की भी नीद नहीं खुली थी? सर हम सच कह रहे है हम तो कुछ माजी का रोना सुनकर जागे थे Govind body को पोस्पोड़म के लिए बेजो और आप में से कोई भी शेर छोड़कर बाहर नहीं जायेगा मेरी permission के विना ठीक है? चलो इजे जी हम तो अप से माफी मागने के लाइक भी नहीं जाए हर्षिद को आपने हमारे पास पढ़ने के लिए भेजा था लेकिन आप तो हमाप उसे वापस भी नहीं कर भाए क्या बोलू बाभी जी मुक्सान तो हम दोनों का हो गया ना आई साथ भी तो नहीं रहे इस्पेक्टर अब सिर्फ कुछ पता चला क्या बेलकुल पता चला है अब सभी के रिपोर्ट सा चुक है अब सभी के ब्लोड में ड्रग्स के ट्रेसिस पाई गया है इसका मतलब यह हुआ कि किसी ने जान मुझकर आप सभी को बेहुश किया था मगर एक शक्स है जिसके शरीर में कोई ड्रग्स नहीं पाया गया है मिस्टर आनन चटे पोलिस टेशन शरी आप क्या कह रहे हैं आप आप मुझ पर शक कर रहे हैं शक नहीं कर रहा यकीन से कह रहा हूँ अरशित के गले पर और उस बोटल पर तुम्हारे उम्झीों के निशान पाए गया है तुमने किया यह सब? तुमने किया? अरी वर्णा कैसे मिलती पुलिस का तुम्हारे उग्लियों के निशाद। क्यों किया तुने? क्यों किया? अब सारा सच बोलोगे या थाने ले जागर सारा सच निकलवाओं? हर्षे! तेरी इतनी हिम्मत, तो यहां तक भी आ गया? हाँ? तूट कैसे गया? मामा ने तो सब्ती खाने में नशे की दवाई मिलाई थी ताकि मैं अपना काम कर सको? चल, मामा के पास ही चलते हैं और उनसे भी बात करते हैं, चल! चल, चौट अज मेरे और सुष्मिता के बीच आने के कोशिश की ना? तो ठीक नहीं होगा मामा ने मुझे ओडर दिया है ताकि मैं उन्हें पोता जे सकूँ मेरी सुष्मिता भावी तेरा किस्ता ही खतम गरतावाद बावाद बावचे प्रावाद यावचे लिया है बाउजी आज क्या किये हैं आप हर्शत को सुश्मिता के रूम में भेजे थे ना तो क्या गरूँ पोता दो चाहिए ना अरे तू नामर्द है नामर्द इसलिए एक मर्द को भेजा था तेरे कमरे में तू नालायक निठलना निकम्मा नामर्द सब कुछ ता तो हो गिया आपने हमें आज खूनी भी बना दिया मार दिये हैं आपके मर्द हर्शित को क्या हर्शित मर गया हाँ काम तमाम कर दिया हम उसका अरे तो तू कैसे जिन्दा बच किया तेरी लाश में से चल के जाओंगा मैं हर्शित को देखने तू देख खुनी धरिंदे कातिन व का रिंदे का रहाँ बना प्राणट को देखने हिंवेल Lum व gesam जब उस रात में घर आया तो मेरी फैमली के सभी लोगों ने मुझे बहुत सुनाया ताने मारे इसलिए मेरा मन उदास हो गया और मैं बिना खाना खाये ही अपने रूम में जाके सो गया और इसलिए उस खाने में मिले नशे का असर तुम पर नहीं हुआ शायद और जब आधी रात को हर्शित मेरे रूम में आया तो मेरी नेंद खुल गई उसे देखके मुझे बहुत गुस्जा है और इसलिए मैंने मार दिया उसको अलेकिन मुझे इस बात का अपसोस है और मुझे इसकी सजा भी मिलने चाहिए सजा तो मिलेगी तुम्हें गोविन एकर चलो इस है झाल झाल झाल